हे हेलो गाइस, मैं हूं ज्योति विश्वकर्मा, आपकी होस्ट एंड दोस्त, and welcome back to my channel JyotiSpeaks. और I hope कि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, और अगर अभी तक नहीं किया है तो जाइए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिए ताकि आपको हर एक अपडेट्स मिलती रहे।
बिग बॉस चौदह का हिस्सा बनने के बाद Rahul Vaidya इन दिनों लगातार सुर्खियों में छाए हुए हैं। इन दिनों Rahul Vaidya केप टाउन में khatron ke khiladi season eleven की शूटिंग में काफी बिजी हैं। Rahul Vaidya पिछले ग्यारह दिनों से केप टाउन में रोहित शेट्टी के रियलिटी शो की शूटिंग कर रहे हैं। बीती रात ही Rahul Vaidya इंस्टाग्राम पर लाइव वीडियो के माध्यम से अपने फैंस से जुड़े थे। इस दौरान लगे हाथ Rahul Vaidya ने गर्लफ्रेंड दिशा परमार और अली गोनी से भी बातचीत कर डाली। लाइव वीडियो के शुरुआत में ही Rahul Vaidya ने अपने ऊपर कई फिल्टर्स का इस्तेमाल भी किया और एक फिल्टर में तो उनकी आंखें नीली चमकने लग गई। इस फिल्टर को देखने के बाद Rahul Vaidya ने खुद को नाग बता दिया और कहा कि आज तक मेल नाग पर कोई भी सीरियल नहीं बना है। Rahul Vaidya ने Ekta Kapoor से ये भी गुजारिश की कि मैम अगर आप तक ये वीडियो पहुंचे तो ज़रूर इस ओर ध्यान दें। Rahul Vaidya का इतना ही कहना था कि उनके फैंस की खुशी का कोई भी ठिकाना नहीं था। Rahul Vaidya के फैंस कमेंट बॉक्स में Ekta Kapoor को टैग करके कहने लगे कि वो naagin six में Rahul Vaidya के लिए कोई अच्छा किरदार ज़रूर रखें। इस लाइव चैट में अली गोनी से बात करते हुए Rahul Vaidya ने बताया कि वो केप टाउन पैंतालीस दिनों के लिए आए हुए हैं। Rahul Vaidya अभी तीन हफ्ते और वहां रहने वाले हैं। शूटिंग खत्म करते ही सभी कंटेस्टेंट्स वापस मुंबई आ जाएंगे। इसके बाद हर बार की तरह फिनाले की शूटिंग बाद में की जाएगी। दिशा परमार पर हमेशा प्यार लुटाने वाले Rahul Vaidya इस वीडियो में दिशा परमार की खूब टांग खिंचाई करते नजर आए हैं। Rahul Vaidya और अली गोनी ने मिलकर दिशा परमार के साथ खूब मस्ती भी की है।
तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय, इस वीडियो को लेकर आप क्या कहेंगे? कमेंट सेक्शन आप सभी के लिए है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर रखिए और JyotiSpeaks को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thank you.